आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, study glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे mgnrega की, Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act. बड़ा लंबा नाम है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट स्कीम है, one of the most important act है ये। तो सबसे पहले तो happy Diwali to all of you. आप सभी को दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। सेफ दिवाली मनाएं। सेफ की आप तो खैर पटाखे ही बैन हो गए हैं तो सेफ तो होगी ही। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, आप यहाँ पे pdf ले सकते हैं सारी जो भी लेक्चर अपलोड होता है। और मैं इंस्टा पे आ गया हूँ, रात 8 से 10 बजे तक सारी क्वेरीज आप यहाँ पूछिए। डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में लिंक सारे हैं मेरे सोशल मीडिया अकाउंट और टेलीग्राम के भी। तो इतिहास देख लेते हैं। देखो हिस्ट्री की क्या बात करें, जब भारत आज़ाद हुआ तो हमको एम्प्लॉयमेंट की ज़रूरत थी। कोई भी इंसान अगर उसको रोटी कपड़ा मकान मिल रहा है तो वो खुश रहेगा। तो भारत में 1960 में 1960, 1960 से लेकर अभी तक, मतलब अभी तक क्या, काफी वक्त तक कोई ऐसी एम्प्लॉयमेंट स्कीम नहीं थी जो गांव में दी जा सके। देखो ज्यादातर लोग काम की तलाश में शहर में चले जाते हैं। 70% लोग यानी कि 100 में से 70 भारतीय गांव में रहते हैं। भारत गांव में ही बसता है और अगर आप गांव में ही आप एम्प्लॉयमेंट ना दें तो फिर फायदा नहीं है। अब दोस्तों जब एम्प्लॉयमेंट नहीं मिला 1960 से लेकर 1990 तक तो दिक्कत हुई। इसी बीच बहुत सारी स्कीम्स चलाई गई, जैसे रूरल मैन पावर प्रोग्राम चलाया गया, ठीक है। फिर उसके बाद crash scheme for rural employment चलाई गई। ढेर सारी स्कीम आई ताकि जो गांव में वर्क प्रोवाइड किया जा सके। एग्रीकल्चरल लेबर स्कीम आई इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए, फूड फॉर वर्क, खैर वो तो अभी भी है, ये सब आया। फिर नेशनल रूरल एम्प्लॉयमेंट प्रोग्राम आया कम्युनिटी डेवलपमेंट के लिए और जिनके पास एम्प्लॉयमेंट नहीं है। और अल्टीमेटली हम देखते हैं 1 अप्रैल 1989 को सारे एम्प्लॉयमेंट जनरेशन को कन्वर्ज कर दिया, सबको मिला दिया। जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम थे, फूड सिक्योरिटी, इन सबको कन्वर्ट करके जो पहले चल रहा था एनआरईपी और आरएलईजीपी जो अभी मैंने बताया, इससे एक नई स्कीम बनवाई जेआरवाई, सबको कन्वर्ट करके एक नई, सिर्फ एक ही स्कीम चलेगी जेआरवाई। अब जेआरवाई का एम यही था, मेन एम यही था कि इसमें एम्प्लॉयमेंट दिया जा सके। जेआरवाई का फुल फॉर्म है जवाहर रोजगार योजना, इसको संपूर्ण रोजगार योजना भी बोलते हैं।
2 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को एम्प्लॉयमेंट एश्योरेंस स्कीम आई। पीवी नरसिम्हा राव 1991 में हमने अपनी इकोनॉमी भी खोल दी थी, तो पीवी नरसिम्हा राव ये भी लेके आए ताकि जिनके पास एग्रीकल्चरल है, जो भी एग्रीकल्चरल हैंड्स है जिनके पास, उनको एम्प्लॉयमेंट दिया जा सके। उसके बाद 1999 में जवाहर रोजगार योजना को रिवैम्प किया गया और इसको जवाहर ग्राम समृद्धि योजना, और अल्टीमेटली हम देखते हैं इसको भी मर्ज कर दिया गया। लेकिन दोस्तों मेन 2005 में सब चीजों को हर एक जितनी भी स्कीम है, अच्छा 2001 में सरकार ने फूड फॉर वर्क प्रोग्राम भी लॉन्च किया, 1977 में आया था। इसी बेसिस पे ही फूड फॉर वर्क 2001 जब अटल बिहारी वाजपेयी सरकार थी, लेकिन इसको भी मर्ज कर दिया गया। अल्टीमेटली एक ही स्कीम आई जिसको बोला गया mgnrega 2006 में। आपको बता दूं, Mahatma Gandhi employment guarantee act 2005, बाद में इसको पहले नरेगा बोला जाता था, बाद में महात्मा गांधी जी का सपना था ना कि सबको एम्प्लॉयमेंट मिले, गांव को डेवलप करो, तो महात्मा गांधी जी का भी नाम आगे जोड़ दिया गया, तो mgnrega हो गया ये। तो 2005 में एक्ट पास करके, 2004 में सरकार चेंज हो गई थी, कांग्रेस सरकार आ गई थी, तो 2005 में इसको एक्ट पास करके बनाया गया। ये राइट टू वर्क देती है, समझ रहे हो कि आपको काम करने का अधिकार मिलेगा, बेसिक ह्यूमन राइट है राइट टू वर्क। एक सोशल सिक्योरिटी है, परेशान ना हो, आपके पास काम नहीं तो हम है। अभी लॉकडाउन में mgnrega तो लॉन्चिंग पैड बन गया था ना, जो स्कीम्स हैं, इनफैक्ट जो, अ, रोजगार देना था वो mgnrega के ही थ्रू दिया था, जितने भी वापस आ गए थे जो माइग्रेंट लेबरर्स। अब हम कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पे नजर डालते हैं। इलेवेंथ फाइव ईयर प्लान के हिसाब से जो इंडियंस हैं वो they live on less than one dollar a day, इनको बिलो पॉवर्टी लाइन बोला जाता है। उस समय एक डॉलर पचास रुपए का था, पचास रुपए एक दिन पचास रुपए भी नहीं कमा पाते, तो इनको बिलो पॉवर्टी लाइन बोला गया। और देखिए अभी तक तो इस पॉपुलेशन, देखिए 1973 की बात करें तो बहुत थे, 1993 में, 1993 से 2005 तक 36% 28% का डिक्लाइन हुआ, और अभी तो और डिक्लाइन है, मुझे एग्जैक्ट आंकड़े तो अभी नहीं याद आ रहे हैं। लेकिन दोस्तों mgnrega ने काफी कुछ किया। तो अब हम mgnrega के बारे में जानते हैं, मेन अपनी स्कीम पे आते हैं। mgnrega में काफी अमेंडमेंट भी 2014 में भी प्रपोज किए थे, इसको कॉन्ट्रो क्रिटिसिज्म भी काफी होता है, लेकिन फिलहाल हम क्रिटिसिज्म को छोड़ के स्कीम पे आते हैं। तो mgnrega क्या है? ये लाइफलाइन है, रूरल वर्कर्स की लाइफलाइन है। भाई देखो गांव में बहुत सारी चीजें होती हैं, जैसे मान लो ब्रिज बनना है तो उसके लिए एम्प्लॉयमेंट, उसके लिए लेबर्स की चाहिए, तो लेबर्स कहाँ, आप mgnrega में एम्प्लॉयमेंट ले लो, इसमें रजिस्टर करवा लो।
तो अनएम्प्लॉयमेंट एक बहुत बड़ा चैलेंज था हमारे लिए। आपको बता दूं कि लगभग 12 करोड़, 12.2 करोड़ लेबरर्स को हर साल mgnrega के अंदर काम मिलता है। बहुत बड़ा आंकड़ा है, इतनी तो पॉपुलेशन नहीं है एक देश की, इतनी पॉपुलेशन नहीं होती है। राइट टू वर्क, ये चलो मैंने बता ही दिया। करता क्या है ये? कम से कम 100 दिन के लिए ये काम देता है। लीगली इट प्रोवाइड्स कम से कम 100 दिन के लिए। 2014 में मैंने बताया ना अमेंडमेंट्स, एक सौ, सौ से 150 दिन करो, कम से कम 150 दिन के लिए, लेकिन ये सक्सेस नहीं हो पाया। तो अभी क्या है, mgnrega में आपको कम से कम 100 दिन के लिए आपको काम मिलेगा। ये है ऑब्जेक्टिव। क्या है इसके ऑब्जेक्टिव है, सबसे पहले तो 100 दिन से नीचे कोई भी खाली ना बैठे, मतलब 100 दिन तक तो काम आपको देना ही देना है जो अनस्किल्ड लेबर्स हैं। उसके बाद जो गरीब हैं उनको मेन स्ट्रीम में लाया जाए, उनका एक तरीके से सोशल सिक्योरिटी जो है वो सरकार सुनिश्चित करे। फिर उसके बाद काम कैसे मिलेगा, जैसे कुएं बना दिए, पॉन्ड्स बना दिए, रोड्स बना दिए, कैनाल्स बना दिए, इन सबको बनाने में लेबर्स लगते हैं, तो गांव से उठा लो। चौथा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ऑब्जेक्टिव, अर्बन माइग्रेशन को रोको, चाहे जो हो जाए। अर्बन माइग्रेशन, अगर सारे गांव के लोग शहर आ जाएंगे काम की तलाश में तो प्रॉब्लम हो जाएगी। तो बेस्ट यही है कि गांव में ही काम दे दो ना, काम की तलाश में जाते हैं तो गांव में ही काम दे दो, तो अर्बन माइग्रेशन को रिड्यूस करो। और उसके बाद ये जो आपने अभी सुना कि जो ड्यूरेबल एसेट्स होते हैं रूरल एरियाज में, जैसे वेल, पॉन्ड्स, रोड्स, ये सब, इसमें गांव का भी तो डेवलपमेंट होगा, तो रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर बनाओ और उसी रूरल लेबर को यूज करो जिसका अभी तक यूज नहीं किया गया। तो इसमें ह्यूमन रिसोर्सेज भी डेवलप होंगे, एक इंसान खाली बैठा है उसको भी काम मिलेगा और गांव भी डेवलप होगा। कौन एलिजिबिलिटी क्या है इसके लिए? एलिजिबिलिटी के लिए you have to be the citizen of India, जाहिर सी बात है। उसके बाद आप 18 साल आपकी एज होनी चाहिए, 18 साल से नीचे तो चलेगा नहीं, 18 साल आपकी एज होनी चाहिए। फिर जिस गांव में आप रहते हो उसी के ही आप मेंबर होने चाहिए, क्योंकि एप्लीकेशन जो है वो लोकल ग्राम पंचायत में जाएगी। फिर उसके बाद एप्लीकेंट जो है he must volunteer for unskilled labour. Skilled labour के लिए क्यों करोगे? स्किल्ड आप समझते हो, जैसे इंजीनियर ये स्किल्ड लेबर हो गया, डॉक्टर स्किल्ड हो गया, स्किल्ड है ये, कला है। अब जो नहीं पढ़ पाते हैं दे आर कॉल्ड अनस्किल्ड। फिर उसके बाद मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के अंदर आता है ये पूरा इंप्लीमेंटेशन एमआरडी देखती है, ठीक।
उसके बाद जो बेनिफिशियरी ओरिएंटेड वर्क है that can be taken upon the cards of scheduled caste and scheduled tribes, ये भी है। एप्लीकेशन क्या है, आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, ग्राम पंचायत में आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा और उसके बाद आपको जॉब कार्ड्स इशू किए जाएँगे और वेज जो है पैसा आपको 15 दिन के अंदर अंदर मिलेगा। 15 दिन लगते हैं, जैसे ही एप्लीकेशन सबमिट होगी आपको वेज एम्प्लॉयमेंट मिलेगा तुरंत, यानी कि पैसे, आप जो भी काम करेंगे उसके बदले आपको पैसे दिए जाएँगे। Social audit is mandatory. Social audit होता है यहां पे, ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए ना, ना ये सब पैसे खा जाएँगे। करप्शन इसमें mgnrega में करप्शन की भी एक बात आती है, तो इसीलिए सोशल ऑडिट होता है ताकि ट्रांसपेरेंसी ऑडिट होता है। यहां पे देखा जाता है जो पैसे आ रहे हैं सबको काम मिल रहा है कि नहीं, सब बढ़िया है कि नहीं। ग्राम सभा का रोल क्या है, अच्छा ये देख लीजिए, कौन परमिसेबल वर्क क्या, water conservation, water harvesting, dot, ये सब, ये सारे वर्क जो है फ्लड कंट्रोल, वाटर, ये सब होते हैं। इसी के अंदर एम्प्लॉयमेंट मिलता है। स्टेट्स की जिम्मेदारी है, स्टेट्स इंप्लीमेंट करेंगी। वो सेट ऑफ नॉर्म्स जो है मेजरमेंट ऑफ वर्क्स के लिए तय करें, और रेट कितना होगा ये स्टेट टू स्टेट वेरी करते हैं, ठीक है। अब ग्राम पंच, ग्राम सभा और ग्राम पंचायत का रोल क्या होता है हम देख लेते हैं। ग्राम सभा की बात करें तो सबसे पहले तो जो ग्राम सभा की मीटिंग होती है उसमें यह डिसाइड किया जाता है कि किसको कौन सा वर्क दिया जाएगा। लोकल रिसोर्सेज को, जो लोकल रिसोर्सेज को हम यूज करके जो डेवलपमेंट कर रहे हैं उसमें किसको कितना वर्क मिलेगा। मेन यहां पे ग्राम पंचायत होती है। ग्राम पंचायत आप समझ रहे हैं ये लोएस्ट लेवल है, ग्राम पंचायत को मिला दीजिए तो ग्राम सभा बन जाती है। तो ग्राम पंचायत सबसे पहले, ग्राम पंचायत क्या करेगा, अगर आपको जॉब चाहिए आप रजिस्ट्रेशन करिए, तो ग्राम पंचायत एप्लीकेशन रिसीव करेगा, फिर आपको जॉब कार्ड्स दिए जाएँगे। आपकी रजिस्ट्रेशन एप्लीकेशन को वेरीफाई करने के बाद, जहां पे भी आप रह रहे हैं हाउस होल्ड को रजिस्टर करने के बाद आपको जॉब कार्ड्स देगा आप, ये ग्राम पंचायत। उसके बाद वर्क की जो एप्लीकेशन आ रही है वो भी, फिर जो डेटेड रिसीट्स होती है ना for these application for work, वो भी ग्राम पंचायत जो है वो इशू करती है। और सबसे इंपॉर्टेंट मैंने बताया कि 15 दिन के अंदर अंदर आपको वेज एम्प्लॉयमेंट मिलना है। जब आप जिस दिन आपने एप्लीकेशन सबमिट की उसके 15 दिन के अंदर अंदर एम्प्लॉयमेंट दिया जाएगा, तो वो भी ग्राम पंचायत करती है। फिर उसके बाद जो वर्क्स को प्लान करना, आइडेंटिफाई करना, ये सब स्टेट गवर्नमेंट की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, मैंने बताया सेक्शन 32 ऑफ द एक्ट के तहत ये रूल्स को बनाती है, नॉर्म्स को बनाती है। State employment guarantee council SEGC ये जो है वो स्टेट डेवलप करती है। उसके बाद state level mgnrega implement agency ये भी डेवलप किया जाता है।
सब कुछ इसलिए है राज्य सुनिश्चित करे कि सबको रोजगार मिल रहा है कि नहीं। और सबसे इंपॉर्टेंट सोशल ऑडिट एजेंसी, ये भी जो है, जो राज्य सरकार है वो डेवलप करती है। और फिर स्टेट एम्प्लॉयमेंट गारंटी फंड, ये भी राज्य सरकारें देखती हैं। अब आप देख लीजिए 2006 में जब से इसको लाया गया इस स्कीम को, एक लाख दस करोड़ पच्चीस billion US dollar wage payment to rural household, मतलब पैसे देने में गया है एक लाख दस करोड़। दोस्तों कितनी बड़ी रकम है ये। अभी तक 1200 करोड़, 12 बिलियन, एक बिलियन इक्वल टू 100 करोड़, 1200 करोड़ जो है अभी तक एम्प्लॉयमेंट हैज बीन जनरेटेड, इतना ज्यादा 14 सालों में। On an average 5 crore household have been provided employment every year since 2008। अभी हर लगभग हर साल 12 करोड़ लोगों को एम्प्लॉयमेंट दिया जाता है इस स्कीम के तहत। सबसे बड़ी स्कीम है एक तरीके से। 80% जो हाउस होल्ड है उनको डायरेक्टली पे किया जाता है। अगर आपका बैंक अकाउंट है डायरेक्टली आपके अकाउंट में पैसे जाएंगे। और अभी तक 10 करोड़ नए बैंक अकाउंट और पोस्ट ऑफिस अकाउंट ओपन किए जा चुके हैं। एवरेज वेज कितना है, पैसा कितना मिलता है, देखिए वैसे तो ये वेरी करता है, लेकिन 122 रुपए से 200 रुपए तक जाता है per day, state to state vary करता है। तो एवरेज वेज भी है पर पर्सन, ये इक्यासी परसेंट से ऊपर गया है। और आप देख सकते हैं 146 lakh works have been taken up since the beginning of the programme, जिसमें 60% अभी तक कंप्लीट हो गए। आई होप आप समझ गए होंगे mgnrega के बारे में। अब आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off and happy Diwali.